काशी, काशी का साब्दिक अर्थ है प्रकाश और पूरे भारत में मुख्यता तीन प्रकाश के केंद्र है यानि की तीन काशी है पहला काशी जो की अब वारानसी नाम से जाना जाता है और गंगा के किनारे उत्तर परदेश में इस्तित है दूसरा उत्तरकाशी जो की उत्तरागंड के उत्तरपच्मी भाग में भागी रत के किनारे इस्तित है और तीसरा गुप्तकाशी जो की मंदाकनी नदी घाटी के भीतर उत्तरी हमाले छेतर में इस्तित है तो अब चर्टी को अब अब बागी जोगा तो अब जोगाया गया तो पहल अब इस्तित है और उपर सी शब की टैंट में दिखा दूगा दूगा तो इसको बाकी अब ही सुनान हो गया है दोली का टाइम साड़े आठका होगा तो फिर डोली कैसे निकलेगी और जो प्रॉसत होगा आठी होगी या जो भी होगा भिखाएंगे मुझे पता नहीं भी क्या क्या होने वाला और बाकी यही पीछे मंदिर है अपना इसके शौट अपने कल से देखी रहे हो और यह नीचे मोरे यहां पुराना वंदर था यह था मत वर ज्यादा ही व्हुण होगा था तो तोड़के अब नया कन्सक्शन किया रहा मंदुर का अब चलता हूँ ऑपर थोड़ा कप्र वप्रे सेट करता हो टैंट को निकालना इसके बाद अब्री तो जो भी हो रहा है रहा है तो आप अपना भी दूसरों को देना एक एक्सेंचल लेके आना उस पर थी पिल लगा की बागी को भी धान देना इसमें अभी अरूंड एक लाक में चार्ज हो रहा है और बादी फोन अलग है तो इक भाई मिलें जो भारत जातरब पे है अरूंड पिछले लास्ट यर से गुम रहे ह और 24 सेट घूम चुके है तो एक बड़ देखूंग है अब अब जो नेपल काया वास्काली मलब रिलीजियस प्लेज गूमते है और और भी वासे हैं मैं पुरी धार्मी किस्तल है जैसे कोई भी मंद्रो जो वो सारे और जितने गोज़गारे है वो सारे और जितने गोज़ जोग अपने घूमने के पैशन को कितने ज्यादा हाई पे ले जुके है एक साल से अराउंड भाई गूम रहे है और 24 स्टेट भाई ने पूरा अलमस्स घूम लिया है और उसके अलावा है कंट्री नेपाल भी जा चुके है तो अगर घूमना है तो सिर्फ मन के अंदर होना याद से वीडियो को शेर करना काफी तरी लोग ऐसे हैं जो भारत जैत्रा पर पैदल भी निकले होएं सैकल पर निकले हुए या किसी बाइक पर निकले हुए तो जाओ सपोर्ट करो देखो रियल इंडिया रियल भारत देखने को मिलेगा ठीक है और बहुत सारे ऐसे लोग के अनुसार महाबारत के कुरुक्षेत्रियुद के बाद भगवान कृष्ण की सला पर भ्रात्य हत्या और ब्रह्म हत्या के पापों से मुक्त होने के लिए और मुक्ष प्राप्ट करने के लिए पांडब भगवान शिफ की खोज में हिमाले के तरफ निकले लेकिन भगवान उनसे मिलना नहीं चाते थे इसलिए उन्होंने गुप्तकाशी में आके नंदी बैल के रुप्त में गुप्त वास लिया और इस वज़ा से स्तान को गुप्तकाशी का नाम दिया गया गुप्तकाशी से जुड़ी हुई एक और पॉड़ाने कता यह भी है कि मंदाकनी और सुनगंगा नदी के संगम परिस्तित त्रियोगी नाणगाओं में विवा से पहले भगवान शिव ने गुप्तकाशी में ही माता पारविती के समक्स विवा का प्रस्ताव रगाता विश्वनात मंदिर भगवान शिव को समर्पित है और विश्वनात मंदिर के ठीक साथ में अर्द नारेशन मंदिर है जो कि भगवान शिव और माता पारवती के आदे पुरुष और आदे इस्त्री रूप को समर्पित है साथी मंदर के प्रांगण में मनी करनी का कुंड है जिसमें सिवलिंग को दो धाराओं से सनान कराया जाता है और उन दो धाराओं को गंगा और यमना माना गया है आज के दाना डोली आतरा का दूसरा दिन है आज बाबा के दारकी पंचमकी डोली गुप्तकासी से आगे प्रस्तान करेगी आज मेरा भोला तिरी डोली सजीगे ओखी माट बाटीन गुप्तकासी पोछीगे आज मेरा भोला त्वे अन पढ़लो भगतो की पुकारे सूनन पढ़लो पहली पढ़ाओ तिरी गुप्तकासी दूसुरु पढ़ाओ तिरी गोरी कुंड मा आज की आतरा लगबक 13 किलोमेटर की है और आज बाबा की डोली यह 13 किलोमेटर ताय करकर फाटा पहुंचेगी जो की आज बाबा की दार की डोली का विश्रामस्तान होगा सनातन धर्म में यात्राओं का बहुत मैत्व है जात्राओं लोगों को विबिन सांस्कृत दरोहर और परंपराओं से परिश्रत करवाता है जात्राओं संस्कृती की विविदता को समझाने में और संस्कृती का सम्मान करने में मदद करता है जात्राओं के ही माध्यम से लोग विबिन छेत्रों के लोक कलाओं से जुड़ते हैं आसांत सब्दों में कहें तो जात्राओं से ही किसी छेत्र के लोगों को जाना जा सकता है उनके विचारों का पता लगाए जा सकता है और वहां की संस्कृति को समझा जा सकता है जरसनों को आणी चा दुख बिबता त्वेमा छोडिक सुख उपरे ले जाणी चा हे बाबा सुख उपरे ले जाणी चा तो भाई ऐसे स्टॉप बने हुए है जहां पर रोब जोब जोब मिल रहा है बुरा अस्ता रस मिल रहा है लगबक चार घंटे बाद गाउं गाउं दर्शन देते हुए अब बाबा केदार की डोली फाटा पहुंच चुकी है लोब जोब म thee सार्णै प्ला केदार अ Pourquoi दो भागवाने ही। स्थार फचे कर दो भागवाने की हारे उतों 10 FE हारे कि ऑारे हारे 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 माध थिर माध बर्सक्डिंब मादिप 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 ol हाले, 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 हाले! कर दो, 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 क तो फाटर बहुन चुके ते पर दोली अपने देख लिए फुल मजे करें फुल दबा के डांस कह रहा है और पीछे अब फॉर्स ऐसा मैंने प्लेस देखा है जा गड़वारी कुछ प्रोग्राम चल रहे हैं और गाने भी चल रहे हैं तो वह देखते हैं दोड़ा क्या सीन है तो अब ही पहले प्रोग्राम देख लेते हैं बहुत बन कर रहा था मेरा मैं महां से आया वुकी मट में कुछ भी उत्राखंच जैसा में को लगा नहीं मतलब जो काने भी अल्मोस हिंदी चल दे जो डोल दोल होते हैं जो अपना दिल्ली वाले डोल होते हैं हर जगा और क्या हो पर आज सामको और क्या होते हैं ठीक है तो हमें टैंट लगा रहा हूं पाटा पर एक स्कूल के अंदर तो इभी देख ना कल देखा था पर कल चत पर लगा रहते हैं आज पर अपरे ग्राउंड है तो महां टैंट लगा रहा हूं और दिखते हैं कैसा सीन होता है क्या है चलो क्या है क्या हूं गया है क्या है कर दो आप खरो दो जो आप तो गुट कर दो खब अब दो एगा है तो भाई ऐसे कुछ टेंट सेट हुआ है यह भाई जो मिल गेते अपने नाइंताल कहीं है और यह व्लॉगर है अब मैं इसका पूरा अपना उनर हूँ जैसे मन करना वैसा रहना नो चेक आउट नो चेक इन कुछ सीन नहीं है और पीछे भी अगाफी ऐसी टेंट लगे है फाटा एक पहली ऐसी जगह है जहां पे प्रॉपर थोड़ा उत्रांचल उत्राखंड जो अपना है उसका कल्चर दिख रहा है सांस्क्रिक कारेकरम जो उसमें प्रॉपर एक नाटक था जो गड़वाल के एक बंदी के उपर अगर आपको पता हो तो और उसके उससे पहले जोड़े हुए थे डांस वा तो भी मैं दिखाया और उससे पहले दोनों प्लेस में ऐसा कुछ नहीं हुआ तो यह हुआ तो अच्छा लगा देखके और मैं कबसे बेड़ भी कर रहा था जो भी अपने पाड़ी भाई में लेदा हम यही बात कर रहे थे कि यह यह से यात्रा जा रही है और उत्राखंड में चल रही है बट इसके जो जहला के उत्राखंड की वह उसमें बहुत कम दिख रही कि यहां उत्राखंड वाली उत्राखंड राज्ये के अंदर यह डोजी चल रही है बट अब हो रहा है तो बढ़िया लग रहा अच्छा लग रहा है बहुत डांस करा दब आके और आगे देखते हैं शाम को क्या होगा और उसको एकॉर्डिंग प्लाइन करेंगे तो भाई इस अड़े नौ बच चुके हैं और कुछ उत्राखंडी क लाकार आ रहे हैं तो उनको देखने जा रहे हैं और आशी कुछ मार्केट सजी हुए है फाटा की टेक चेले परू क्वेपर अ चाना तुम अढ़े अचा है मदि ना तोहां प्लती ना पनीं त यहां दो सच्वें जैसा मैंने पहले कहा था जात्राओं के ही माध्यम से लोग विबिन छेत्रों की लोक कलाओं से जुड़ते हैं तो ये उनी चीजों से जुड़ी कुछ जलके थी अब मिलते हैं केदाना डोली आत्रा के एपिसोड 3 में तब तक के लिए जैब अद्री केदार